लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि Form Work क्या होता है और इसके क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि Form Work हम किसे कहते हैं। इसमें बोलता है कि Form Work is a mould और open box like container into which fresh concrete is poured and compacted. इसका मतलब ये है कि Form Work एक सांचा होता है जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, मोल्ड कहते हैं, या फिर इसी को आप एक ओपन बॉक्स भी कह सकते हैं जिसमें फ्रेश कंक्रीट को डाला जाता है और कॉम्पैक्ट किया जाता है ताकि उसको एक डिज़ायर्ड शेप मिल सके। आगे बोलता है when the concrete is set the Form Work is removed and a solid mass is produced in the shape of the inner face of the Form Work. इसका मतलब ये है कि जब कंक्रीट सेट हो जाता है तो Form Work को रिमूव कर दिया जाता है और हमको एक सॉलिड मास मतलब एक ठोस स्ट्रक्चर मिलता है और उसका जो शेप है वो आपका डिपेंड करेगा कि आपने जो Form Work यूज़ किया था उसका अंदरूनी हिस्सा इनर फेस किस प्रकार का है, उसी हिसाब से आपको जो सॉलिड मास है वो ऑब्टेन्ड होगा। लास्ट में ये बोल रहा है कि it should be capable of carrying all imposed dead and live loads apart from its own weight. इसका मतलब ये है कि, अ, Form Work के लिए जो मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं वो आपका केपेबल होना चाहिए, जो भी लोड उसके ऊपर आ रहा है चाहे वो डेड लोड हो या लाइव लोड हो, इंक्लूडिंग उस Form Work का सेल्फ वेट, अपने सेल्फ वेट के अलावा वो और भी लोड लेने की क्षमता उसमें होनी चाहिए। तो इसे ही हम क्या कहते हैं, हमारा Form Work कहते हैं। ये जैसा आपको इस डायग्राम में दिख रहा होगा, ये हमने सपोर्ट प्रोवाइड किया है कॉलम पे ताकि आप क्या कर सको, यहाँ कंक्रीट की ढलाई कर सको। तो ये जो स्ट्रक्चर्स हम बनाते हैं या सपोर्ट देते हैं कंक्रीट को एक डिज़ायर्ड शेप देने के लिए, जब वो फ्रेश कंडीशन में रहता है तो उसे ही हम क्या कहते हैं, हमारा Form Work कहते हैं। नेक्स्ट आपका बोल रहा है कि requirements of good Form Work क्या-क्या होते हैं, एक अच्छे Form Work की क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहले इसमें बोल रहा है material should be cheap and reusable. इसका मतलब ये है जो भी मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं Form Work के लिए वो सस्ता होना चाहिए, एज वेल एज रीयूजेबल होना चाहिए। मतलब एक बार यदि हमने उसे यूज़ किया है तो हम उसे और भी कई बार उसको अपने कंस्ट्रक्शन साइट पे यूज़ कर सकें। नेक्स्ट है आपका swelling and shrinkage should be minimum. आपका जो भी मटेरियल है Form Work का वो केपेबल होना चाहिए आपका, आ, आ, हर तरीके के कंडीशन पे, या बोल सकते हो किसी पर्टिकुलर एरिया में आपका रेनी सीजन या बोल सकते हो मानसून ऐसा है कि वेदर ऐसा है कि बहुत ज़्यादा बारिश होती है, तो आपका जो मटेरियल आप यूज़ कर रहे हो कंस्ट्रक्शन वर्क पे उस पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं होना चाहिए। स्वेलिंग का मतलब होता है फूलना, अगर आप लकड़ी का Form Work use कर रहे हो और उस पर्टिकुलर एरिया में बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है तो लकड़ी क्या है, पानी के कांटेक्ट में आते ही स्वेल हो जाता है और जैसे ही आपका जब सूर्य की रोशनी पड़ती है तो वो क्या हो जाएगा, वो श्रिंक होना स्टार्ट होगा। तो ये जो क्वालिटी है स्वेलिंग और श्रिंकेज की, ये कम से कम होनी चाहिए आपके Form Work में। नेक्स्ट बोलता है surface should be smooth and afford easily stripping. इसका मतलब ये होता है कि Form Work का सरफेस स्मूथ होना चाहिए और उसके साथ साथ उसके उस उसके साथ काम करना आपका इजी होना चाहिए। स्ट्रिपिंग का मतलब होता है कि आप कितने पीरियड के लिए Form Work को स्ट्रक्चर का सपोर्ट या बोल सकते हो कितने समय के लिए हमने लकड़ी का जो या जो भी Form Work के लिए हम मटेरियल यूज़ कर रहे हैं उसको कितने देर तक हमने स्ट्रक्चर को सपोर्ट दिया है, तो उस टाइम ड्यूरेशन को बोलते हैं हम स्ट्रिपिंग टाइम। नेक्स्ट है आपका light in weight so that easy to transfer. ये बोलता है कि जो भी आप Form Work use कर रहे हो वो आपका वज़न में हल्का होना चाहिए ताकि आप उसको आसानी से लिफ्ट करके एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकें। नेक्स्ट है it should be practically waterproof so that it should not absorb water from concrete. ये बोलता है कि आपका जो मटेरियल आप यूज़ कर रहे हो Form Work बनाने के लिए वो आपका वाटरप्रूफ मटेरियल होना चाहिए ताकि क्या है कंक्रीट में यदि आपका नमी प्रेजेंट है, मॉइस्चर वाटर सीमेंट प्रेजेंट है रेशियो, तो उसमें का जो पानी है वो आपका Form Work एब्जॉर्ब नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है तो आपका जो कंक्रीट है उसमें आपका श्रिंकेज या क्रैक्स पड़ जाएँगे। तो इसीलिए बोलता है कि हमको वाटरप्रूफ मटेरियल को यूज़ करना है for making Form Work. Next है आपका the material of Form Work should not warp और get distorted when expose to the elements. ये बोलता है जब मटेरियल, जो मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं Form Work बनाने के लिए वो ईजिली उसका जो एंड्स है, कोना जो है वो मुड़ना नहीं चाहिए और टूटना नहीं चाहिए जब हम उसे उस आपका यूज़ करने के लिए कंस्ट्रक्शन साइट पे लेके जा रहे हैं या फिर हम उसे यूज़ कर रहे हैं, उस दौरान भी इसका जो कॉर्नर्स है, एंड्स है, वो आपका परफेक्टली शार्प एजेस होना चाहिए। नेक्स्ट है the joints in the Form Work should be tight against leakage of cement grout. ये बोलता है कि जो भी Form Work हम यूज़ कर रहे हैं उसको जब हम जॉइन करें तो वो प्रॉपरली पैक होना चाहिए और कोई भी लीकेज उस पर नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है डिफ्लेक्शन शुड बी मिनिमम। आपका जो Form Work है उसमें कम से कम डिफ्लेक्शन होना चाहिए। डिफ्लेक्शन का मतलब आप यदि इसे ऐसे ट्रूली वर्टिकल रखे हैं तो ये ऐसे बेंड नहीं होना चाहिए, डिफ्लेक्ट नहीं होना चाहिए आपका Form Work, नहीं तो आपने जो कास्टिंग की है वो नॉन यूनिफॉर्म शेप का आपको ऑब्टेन्ड होगा।
नेक्स्ट है आपका what are the major objectives considered in form work. Form work के कौन-कौन से मेजर ऑब्जेक्टिव्स हैं जिन्हें हम कंसिडर करते हैं। First one is quality, second one is safety and third one is economy. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि क्वालिटी में क्या बता रहा है। इसमें बोलता है Foams must be designed and built with sufficient stiffness and accuracy so that the size, shape, position and finish of the cast concrete are maintained. ये बोलता है कि Form Work जो आपका गुड एक्यूरेसी, अ, मतलब के साथ बताना बनना चाहिए, या बोल सकते हो आप कि आपका जो Form Work है वो अच्छी क्वालिटी का बनना चाहिए, ताकि उसका जो, अ, जो भी आप Form Work को जहाँ कंस्ट्रक्शन साइट पे यूज़ कर रहे हैं और जब आप कास्टिंग करते हैं तो जो आपको रिजल्ट ऑब्टेन्ड होगा, आपको जो डिज़ायर्ड शेप चाहिए, जो साइज़ चाहिए, जिस पोजीशन पे आपने कास्टिंग किया है, प्रॉपर फिनिशिंग के साथ आपको ऑब्टेन्ड होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका क्या, सेफ्टी। सेफ्टी में ये बोलता है foams must be build sufficient strength and factor of safety so that they have the capable of all supporting loads. ये बोलता है कि आपका जो Form Work है उसमें सफिशिएंट स्ट्रेंथ होना चाहिए ताकि वो आपका लोड को सक्सेसफुली कैरी कर सके। नेक्स्ट है आपका इकोनॉमी। इकोनॉमी में बोल रहा है foams must be build efficiently minimising time and cost. आपका जो Form Work जिसे आप कंस्ट्रक्शन साइट पे यूज़ करने वाले हैं फॉर कास्टिंग पर्पस, तो ये बोलता है एक तो उसका कॉस्ट इकोनॉमिकल होना चाहिए, ना तो बहुत ज़्यादा हाई रेट का होना चाहिए, ना तो बहुत ही ज़्यादा बैड क्वालिटी का होना चाहिए। आपका एक इकोनॉमिकल कॉस्ट का आपको Form Work ऑब्टेन्ड होना चाहिए और साथ ही साथ आपका टाइम एफिशिएंट भी होना चाहिए। टाइम एफिशिएंट मतलब जब आप उसको, अ, एक साथ असेंबल कर रहे हो तो उसका असेंबलिंग जो टाइम है वो इजी होना चाहिए या कम होना चाहिए। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ Form Work, कि कौन-कौन से मटेरियल्स को यूज़ करके हम जनरली कंस्ट्रक्शन साइट पे Form Work करते हैं। सबसे पहले है इसमें timber, second one is steel, third one is plastic and fourth one is aluminium. तो सबसे पहले टिम्बर को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है फॉर Form Work. जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे सीढ़ी बनी हुई है, तो ये जो सीढ़ी है इसी को हम इंग्लिश में बोलते हैं स्टेयर्स। ये जो स्टेयर्स है यहाँ पे ढलाई करने के लिए आपने क्या किया है, लकड़ी का सपोर्ट दिया है। इसी लकड़ी के सपोर्ट को आप क्या बोलते हो, Form Work बोलते हो, ताकि इस लकड़ी के ऊपर आप ढलाई करोगे तो आपको एक डिजायर्ड शेप में क्या मिलेगा, आपका स्ट्रक्चर मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्लैब की कास्टिंग हो रही है, छत की ढलाई हो रही है, यहाँ पे भी लकड़ी का यूज़ किया गया है सपोर्ट्स देने के लिए। तो इस तरीके से आप टिम्बर को यूज़ करते हैं for Form Work. Second one is steel Form Work. Steel Form Work मतलब आप जो सपोर्ट दे रहे हो, जहाँ पे आपको स्ट्रक्चर कास्ट करना है, वहाँ पे जो Form Work आप बना रहे हो वो स्टील का बना रहे हो। नेक्स्ट है आपका Plastic form work. Plastic form work में क्या करते हैं, जो भी हम कंक्रीट की ढलाई कर रहे हैं वो हम प्लास्टिक के मटेरियल्स को यूज़ कर रहे हैं सपोर्ट देने के लिए। Aluminium form work, aluminium form work जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, यहाँ पे स्टेप्स या स्टेयर्स बनाने के लिए हमने क्या किया है, जो सपोर्ट प्रोवाइड किया है कंक्रीट की ढलाई के लिए, तो उसको हमने एल्यूमिनियम का मटेरियल यूज़ किया है फॉर Form Work पर्पस। तो इसे आप क्या कहोगे, aluminium form work. Thank you.